Hello traders, welcome to the day six of growing small trading account challenge. ये चैलेंज हमने स्टार्ट किया है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ Feb को और सिंपल इस चैलेंज में हम थर्टी के से लेके फिफ्टी के का अकाउंट ग्रो करने का हमने चैलेंज लिया है और अकाउंट के थ्री टू फोर परसेंट मतलब लगभग लगभग वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का हम डेली रिस्क ले रहे हो और एवरी ट्रेड हमारा यहाँ पर होने वाला है वन टू टू का। ये इस चैलेंज के कुछ बेसिक रूल्स है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर से जानते हैं कि कौन से trades लेने का आज मैंने ट्राई किया और क्या यहाँ पर P&L रहा। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये Banknifty का चार्ट है और Nifty और Banknifty में दोनों में भी हमने यहाँ पर एक बहुत ही अच्छी रैली देखी। अब ये रैली हो सकती है, इसके बारे में हमने सुबह ट्रेड प्लान में बात की हुई थी। अभी सिंपल यहाँ पर मेरा एनालिसिस क्या बन रहा है, अगर मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँ, अगर हम यहाँ पर से फोर आवर के टाइम फ्रेम में चलेंगे तो Nifty जो है, या फिर चलते सीधा फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम में, तो Nifty जो है वो अपने जीरो पॉइंट सिक्स मिनट पर, मतलब आप यहाँ पर देख सकते हो ये बहुत सारे लेवल से, ये लेवल्स को देखकर थोड़ा सा कंफ्यूज मत हो जाना, ये लेवल्स कुछ हटा देता हूँ ताकि यहाँ पर से ये चार्ट क्लियर दिखे। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि अपने 0.6 मिनट लेवल पे Nifty यहाँ पर आ रहा था और यहाँ पर एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना रहा था। तो प्राइस ने क्या कर दिया, अपने हेड एंड शोल्डर पैटर्न के नेकलाइन का ब्रेकडाउन कर दिया, एक इंपॉर्टेंट लेवल पे सपोर्ट लिया और यहाँ पर से प्राइस अगेन अपने नेकलाइन पे ट्रेड कर रहा था, मतलब समवेयर अराउंड यहाँ पर ट्रेड कर रहा था और यहीं पर ये हेड एंड शोल्डर पैटर्न की नेकलाइन बन रही है, ठीक है। तो सिंपल मैंने आपको सुबह जो ट्रेड प्लान शेयर किया था, यहाँ पर भी मैंने आपको क्या बोला था, आप यहाँ पर देख सकते हो कि so right now price is trading at neckline. Now we have to see if it's a retest और market trying to trap the sellers by doing the fake breakout of head and shoulder pattern. ये सिंपल मैंने आपको बता के रखा था कि अभी सिंपल सिंपल हमें देखना है कि यहाँ तक जो प्राइस आई है वो ये हेड एंड शोल्डर पैटर्न के ब्रेकडाउन के बाद में रीटेस्ट के लिए आई है या फिर यहाँ पर से प्राइस ऊपर चली जाएगी। इसका मतलब सिंपल सिंपल हमें क्या देखना है कि अगर प्राइस में यहाँ पर कोई वीकनेस दिखता है तो ऑब्वियसली ये एक रीटेस्ट है और यहाँ पर से प्राइस नीचे आ जाएगी। बट अगर स्ट्रेंथ दिखती है तो ऑब्वियसली ये सारे सेलर्स यहाँ पर ट्रैप हो जाएंगे और यहाँ पर से मार्केट ऊपर चले जाएगा। इतना सिंपल सिंपल हमारा यहाँ पर एनालिसिस बन रहा था और इसी एनालिसिस को मैंने फॉलो किया। अभी आप यहाँ पर देख सकते हो, अगर हम यहाँ पर थोड़ा सा इस वाले स्ट्रक्चर को एनालाइज करेंगे तो प्राइस यहाँ पर क्या बना रही है, प्राइस यहाँ पर एक इंपल्स मूव एंड रिट्रेसमेंट का स्ट्रक्चर बना रही है, जहां पर ये इंपल्स मूव कंप्लीट हुआ है और यहाँ पर से प्राइस जो है वो रिट्रेसमेंट ले रहा था, यहाँ पर continuously higher highs and higher lows लगा रहा था, ठीक है। तो अभी यहाँ पर से मेरा काम क्या बनता है, जो प्रीवियस फॉल लगा है इसको मैं टॉप से लेके बॉटम तक फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल लगा दूं। So I am going to do the same, यहाँ पर मैं वही टूल लगा देता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हो हम फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल ले लेते हैं और पूरा एकदम टॉप से लेके बॉटम तक लगा देते हैं। अब ये लेवल्स हमें ट्रेड करने के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाले। तो क्या करते हैं, हम यहाँ पर से फाइव मिनट टाइम फ्रेम में चलते हैं और थोड़ा सा इस वाले चार्ट को जूम इन करते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि मार्केट कहाँ पर से रिजेक्ट हो रहा था। मार्केट रिजेक्ट हो रहा था एग्जैक्टली 0.38 से। ये हमारा 0.382 का लेवल है और प्राइस यहीं पर से रिजेक्ट हो रहा था and price higher highs and higher lows लगाते हुए ऊपर जा रहा था। अभी सिंपल सिंपल हमें देखना है कि क्या यहाँ पर से प्राइस स्ट्रेंथ दिखा रही है या फिर वीकनेस दिखा रही है। अभी सिंपल जो ट्रेड प्लान में मैंने आपके साथ में शेयर किया था कि किस तरीके से मैं ट्रेड लूंगा, मैंने यहाँ पर सिंपल क्या शेयर किया था कि अगर ये 0.382 का लेवल है, ये अगर अपसाइड में ब्रेकआउट होता है तो कोई भी पुल बैक देखकर मैं यहाँ पर से लॉन्ग की ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी लूंगा। और अगर ये हमारे लिए जो नेकलाइन का लेवल है, अगर ये नेकलाइन का लेवल यहाँ पर डाउन साइड में ब्रेकडाउन होता है, रीटेस्ट होता है, तो ऑब्वियसली यहाँ पर से मैं शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी लूंगा। अभी इसमें से कोई भी अपॉर्चुनिटी मेरे लिए नहीं बनी। यहाँ पर ऑप्शन बाइंग अगर आपको करना है तो प्रॉपर सेटअप को आपको फॉलो करना होगा, क्योंकि ऑप्शन बाइंग में स्टॉप लॉस बहुत मैटर करता है और मोमेंटम बहुत मैटर करता है। अगर आपके डायरेक्शन में मोमेंटम नहीं आ रहा ना, तो ऑब्वियसली आप अगर मार्केट आपके डायरेक्शन में जा भी रहा है फिर भी आप यहाँ पर पैसा लूज करने वाले हो, ठीक है। तो वही मेरे माइंड में था कि अगर ऑप्शन बाइंग में ट्रेड लेना है तो ऑब्वियसली मैं अच्छे प्रॉपर सेटअप के साथ में ही लूंगा। इसी वजह से आप यहाँ पर देख सकते हो कि स्टार्टिंग में मार्केट ने क्या कर दिया, यहाँ पर से ये ब्रेकआउट कर दिया। तो ब्रेकआउट के बाद में ऑब्वियसली यहाँ पर मैंने अपने मेन अकाउंट में भी ट्रेड नहीं लिया, मैं पेशेंटली वेट कर रहा था क्योंकि ये ब्रेकआउट की बाद की कैंडल्स कोई इतनी स्ट्रेंथ नहीं दिखा रही थी, ठीक है। तो मैंने सोचा ठीक है ब्रेकआउट अगर निकल भी जाए तो कोई पुल बैक देखकर हम यहाँ पर से लॉन्ग के ट्रेड ले सकते हैं ऑब्वियसली। बट अगर आप यहाँ पर देखोगे तो मार्केट ने क्या किया, अगेन नीचे आकर ये एक फेक ब्रेकआउट का स्ट्रक्चर बना दिया। मतलब यहाँ पर अभी जो हुआ है ये फेक ब्रेकआउट हुआ है, ठीक है ना। इसी वजह से जैसे ही प्राइस ये रेड कैंडल ने इस लेवल के नीचे क्लोजिंग दिया, यहाँ पर मैंने कॉल शॉर्ट करना स्टार्ट कर दिया। थोड़ा सा इन द मनी के कॉल्स यहाँ पर मैंने शॉर्ट करना स्टार्ट कर दिया और सिंपल मेरा स्टॉप लॉस कहाँ पर बन रहा था, ये स्विंग हाई के ऊपर। आज यहाँ पर Banknifty की एक्सपायरी भी थी, एक बहुत ही अच्छा मेरे लिए यहाँ पर ट्रेड बन रहा था। मैंने यहाँ पर इस वाले अकाउंट में कोई भी ट्रेड नहीं लिया क्योंकि यहाँ पर सेटअप ही नहीं बना। हमारा सेटअप क्या था, ब्रेकआउट रीटेस्ट एंड then यहाँ पर से लॉन्ग का सेटअप था, ठीक है ना। तो ये सेटअप तो यहाँ पर मेरे लिए नहीं बना, इसी वजह से यहाँ पर ऑप्शन बाइंग का कोई सवाल ही नहीं बनता। और जब ये फेक ब्रेकआउट हुआ ना, मैं इतना बड़ा फॉल एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहा था, ठीक है ना। मैं क्या एक्सपेक्ट कर रहा था कि प्राइस अगेन इस वाले कंसोलिडेशन, मतलब ये कंसोलिडेशन जोन है, अगेन इस वाले कंसोलिडेशन में आ जाएगी। आज यहाँ पर एक्सपायरी और यहीं पर कहीं पर क्लोजिंग दे देगी। इसी वजह से इजीली मैं यहाँ पर टाइम डीके का मजा उठा सकता हूँ, यहाँ पर से अच्छा प्रॉफिट के साथ बाहर निकल सकता हूँ। बट इतना बड़ा फॉल आ सकता है ये एक्सपेक्टेशंस भी मेरे नहीं थे। बट जिस तरीके से हमने यहाँ पर प्लान किया था, मार्केट ने यहाँ पर भी कोई अपॉर्चुनिटी नहीं दी। देन ये हमारे लिए नेकलाइन का लेवल था, आप यहाँ पर देख सकते हो कि मार्केट ने यहाँ पर भी कोई अपॉर्चुनिटी नहीं दी, यहाँ पर डायरेक्टली ये बड़ी कैंडल बना दी। देन मैं कहाँ पर देखने लगा, ये 0.5 का लेवल। अभी आप ये वाला भी थोड़ा सा लेवल देख सकते हो, ये भी एक इंपॉर्टेंट लेवल है। यहाँ पर प्राइस ने सपोर्ट लिया था और यहीं पर से हमने एक पुल बैक देखा था। 0.5 का नहीं है, ये 0.382 का लेवल है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि मार्केट ने क्या कर दिया, इस लेवल का ब्रेकडाउन कर दिया और यहाँ पर रीटेस्ट के लिए आने लगा। अभी यहाँ पर भी मैं एक पिन पॉइंट एंट्री का वेट कर रहा था। आप यहाँ पर देख सकते हो कि मार्केट ने हमारे प्रॉपर लेवल पर एक पुल बैक नहीं लिया और यहाँ पर भी जो कैंडल बनी थी वो भी कोई अच्छी हम कह सकते हैं कि कोई एंट्री लायक कैंडल यहाँ पर नहीं बन रही थी, इसी वजह से मेरे लिए यहाँ पर भी कोई ट्रेड नहीं बना। तो इस तरीके से Banknifty में भी कुछ नहीं बना और Nifty में भी आप यहाँ पर देख सकते हो कि सिंपल सिंपल हमने ट्रेड प्लान किया था कि अगर ये 0.5 का लेवल का ब्रेकआउट हो जाता है तो यहाँ पर पुल बैक देखकर हम लॉन्ग के ट्रेड्स ले सकते हैं, या फिर ये जो ट्रेंड लाइन है इसका अगर ब्रेकडाउन हो जाता है तो यहाँ पर पुल बैक देखकर हम शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी ले सकते हैं। बट यहाँ पर भी कोई भी अपॉर्चुनिटी नहीं बनी। एंड एज I said कि जो मैं प्लान करता हूँ वही मैं ट्रेड करता हूँ, इसी वजह से इस अकाउंट में तो कोई मेरे लिए ट्रेड नहीं बना और इसी वजह से थोड़ा सा ऑप्शन बाइंग हार्ड भी होता है। बट मैं अभी यहाँ पर थोड़ा सा क्या ट्राई करता हूँ, हमारे पास लगभग लगभग फिफ्टी के का अकाउंट है, ठीक है ना। तो मैं क्या ट्राई करता हूँ, हेज करके ऑप्शन सेलिंग भी यहाँ पर कर सकते हैं। लगभग लगभग दो लॉट तो हम यहाँ पर हेज करके सेलिंग कर सकते हैं। तो वो अगर आपको चलता है, मतलब सबसे पहले तो हम सिर्फ ऑप्शन बाइंग से कर रहे थे, बट इफ यू वांट मुझे कमेंट में बता देना इफ यू वांट कि ऑप्शन सेलिंग भी चाहिए इस फिफ्टी के में, मतलब अगर अपॉर्चुनिटी बन रही है जिस तरीके से आज Banknifty में बन रही थी, मैंने वहां पर अच्छे से सेलिंग की बट बाइंग नहीं कर पाया क्योंकि वो कंसोलिडेशन जोन था और अगर मार्केट कंसोलिडेशन में अटक जाता तो ऑब्वियसली हमें एक लॉस लेना पड़ता। इसी वजह से सेलिंग करना कभी भी बेहतर रहता है। तो इस चैलेंज को हम ऑप्शन बाइंग प्लस सेलिंग में भी कन्वर्ट कर सकते, but only if you want. मुझे कमेंट में बता देना, अगर अच्छा रिस्पॉन्स आ जाता है तो हम हेजिंग करके ऑप्शन सेलिंग भी इस अकाउंट में कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी यहाँ पर से हमारा वेरीफाइड P&L भी देख सकते हैं, मैं यहाँ पर रिफ्रेश भी कर देता हूँ। आज मैंने कोई भी ट्रेड नहीं लिया क्योंकि अपॉर्चुनिटी नहीं बनी, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप कि आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ तो सीखने को मिला होगा। अगर मिला है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड के साथ ट्रेडिंग के साथ शेयर कर दीजिए और ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you very much.